सो वेल, और जिन्होंने भी यार सीबीएसई के कंपार्टमेंट एग्जाम्स अभी दिए हैं रिसेंटली में ही, वो लोगों को यार मेरे हर एक कमेंट बॉक्स में आप लोगों का कहना we want moderation, we want moderation policy, ऐसा वैसा। तो बहुत सारे लोगों के सवाल आ रहे थे कि यार कॉपी चेकिंग में इन्हें लग रहा है कि बहुत सारे स्टूडेंट को इवन कि भाई यहाँ पे कुछ सब्जेक्ट्स जो थे हार्ड आए हुए थे as compare to board exams में, जो अब उनके जब मेन एग्जाम्स हुए थे उनसे भी हार्ड ये एग्जाम्स हुए थे, तो वो चाहते हैं कि Moderation Policy के तहत इसकी कॉपी चेकिंग होना चाहिए। तो क्या सीबीएसई सच में ये चीजें कर रहा है, नहीं कर रहा है? Moderation Policy को लेकर बहुत सारी बातें हैं जो आज की इस वीडियो में तुम्हें बताने वाला हूं। अगर तुम भाई कंपार्टमेंट का एग्जाम्स दिए हो ना, tenth and twelfth both class की बात कर रहा हूं मैं, तो इस वीडियो का एंड तक जरूर देखना, तुम्हारे बहुत चीजें, बहुत सारे डाउट मैं क्लियर कर दूंगा। और भाई अगर चैनल पे नए हो तो सीबीएसई बोर्ड से जुड़ी हर एक खबर पाने के लिए चैनल को ऑल्सो आप लोगों को सब्सक्राइब जरूर कर देना है रीति रिवाज के अनुसार। साथ में टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो भी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग वहां से जाके हमें टेलीग्राम में भी ज्वाइन कर सकते हैं। देखो सबसे पहले तो मैं तुम्हें बता दूं कि यार ये जो कॉपी चेकिंग और Moderation Policy को लेकर है ना, तो ये चीजें एक बार क्या था कि सीबीएसई ने आ, कहा था बीच में 2016-17 की मैं बात बता रहा हूं कि Moderation Policy को हम लोग बंद कर देंगे, ग्रेस मार्क्स वगैरह बच्चों को नहीं देंगे, ठीक है। फिर बाद में ये बात गई कोर्ट तक के, उसके बाद में कोर्ट ने कहा कि भाई तुम आधा बीच में आने के बाद में ये चीजें पॉलिसीज में चेंजेस नहीं कर सकते हो और बच्चों का इससे नुकसान होगा। इन बहुत सारी चीजों को देखा गया जिससे Moderation Policy आपकी जो है एग्जाम्स वगैरह में भी दी गई थी, ठीक है। कई चीजें जो होती है ना सीबीएसई अंडरग्राउंड रखता है, अपने पास में ही रखता है, वो चीजें वो डिस्क्लोज नहीं करता, चाहे मीडिया में हो चाहे वो ऑफिशियल इस चीज का भी अनाउंसमेंट नहीं करें, लेकिन जो उनके कॉपी चेकिंग वगैरह वाले होते हैं उन्हें वो इंस्ट्रक्शंस दे देता है कि आपको भाई Moderation Policy के तहत में वर्क करना है या नहीं करना है, ग्रेस मार्क देना है या नहीं देना है। तो मैं तुम्हें सिंपल सा फंडा बताऊं, सीबीएसई ना यार तुम्हें Moderation Policy देता है, देगा ही। आपके कंपार्टमेंट एग्जाम्स में भी तुम्हें इतना घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि यार वो भी तो चाहेगा अधिक से अधिक स्टूडेंट उसका पास हो। सेंट्रल लेवल का बोर्ड है, हर स्टेट बोर्ड को उसे जवाब देना पड़ता है, तो वो क्यों चाहेगा कि सीबीएसई ऑलरेडी तुम्हें पता है कि सीबीएसई अपने स्टूडेंट को पास करने के लिए बहुत सारी ऐसी चीजें, बहुत सारी ऐसी सुविधाएं और बहुत सारी ऐसी पॉलिसीज लगा के ही कॉपी चेक करता है जो कि स्टेट बोर्ड वाले बच्चों को नहीं दी जाती हैं। I repeat, state board वाले बच्चों को बहुत सारी पॉलिसीज का फायदा नहीं मिलता है, चाहे।
आप कोई सी भी पॉलिसी ले लो, बहुत सारी ऐसी पॉलिसी जो सीबीएसई में होती हैं लेकिन ये यहाँ पे आप लोगों को स्टेट बोर्ड में नहीं होती, तो तुम्हें ये Moderation Policy मिलेगी भी। सेकंड चीज, कॉपी चेकिंग को लेकर मैं तुम्हें बता दूं कि बहुत सारे बच्चे बोलते हैं हमने बहुत सारा लिख के आया, मन से आया, भाई क्या होगा। सिंपल सा एक फंडा है, डिपेंड करता है कॉपी चेकर जो आपका कॉपी चेक कर रहा है उसका माइंडसेट उस टाइम पे कैसा है, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्यों? क्योंकि यार अगर आपने ना कॉपी में स्टार्टिंग से ही कचरा कर रखा है ना, तो आपका एक पेज पलटते ही उसको समझ में आ जाता है कि बंदा कहां से कहां तक जा सकता है, या फिर जिनने भी लिखा है वो, ठीक है। तो वो क्या है कि उस टाइम पे आप लोगों को, अ, जो है उतना स्ट्रिक्टली भी कॉपी चेक नहीं करते कंपार्टमेंट, क्योंकि यार उन्हें पता होता है ऑलरेडी कि बच्चा जो है, अ, मेन बोर्ड एग्जाम्स क्लियर नहीं कर पाया था सीबीएसई का, सीबीएसई लेवल पे, तो वो अभी कंपार्टमेंट के लिए फिर से जो है इतना स्ट्रगल कर रहा है, फिर से वो तैयारियां करके फिर से एग्जाम्स दिया है। तो भाई कोई भी कॉपी चेकर नहीं चाहेगा कि आप फेल हो जाओ, ठीक है। तो Moderation Policy तुम्हें दे दी जाएगी, दो चार मार्क के लिए तुम अटक रहे हो तो भाई साहब कुछ नहीं होगा, टेंशन मत लो यार, तुम्हें खुद पे बिलीव होना चाहिए भाई। We want moderation policy, we want moderation policy कहने से सीबीएसई भाई तुम्हें ऑफिशियल सर्कुलर जारी करके नहीं बताएगा, वो दे रहा है देगा। बहुत सारे मेरे ऐसे भी कांटेक्ट में हैं जिनसे मैंने बात की जो कॉपी चेक रिसेंटली में कर रहे हैं, उन्हें इंस्ट्रक्शंस प्राइवेटली भी दे दिए जाते हैं कुछ चीज़ों के, ठीक है। तो आप लोग टेंशन मत लो, सब अच्छा होगा, बेटर आएगा, आपका रिजल्ट भी सात आठ अगस्त तक क्या आ जाना चाहिए, ठीक है, और वो आ भी जाएगा, आप लोग टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। भाई कुछ अपडेट आती है, कोई जानकारी आती है, मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा। बहुत सारे पॉइंट्स ऐसे, ऐसे होते हैं कॉपी चेकिंग में जो भाई इजी हो जाता है एकदम से। ये मैं तुम्हें बस ऊपरी ऊपरी समझा दूं, क्योंकि बहुत सारे लोग जो वी वांट Moderation Policy और पता नहीं क्या क्या चल रहा है आप लोगों के माइंड में, तो थोड़ा सा क्लियर हो जाए। बस फिलहाल के सिर्फ इतना, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।